दोस्तों, चौथे टेस्ट के तीसरे दिन ही टीम इंडिया ने कर दी अपनी जीत पक्की और इंग्लैंड को कर दिया चारों खाने चित। जी दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच चौथा टेस्ट का तीसरा दिन टीम इंडिया के नाम राजा। टीम इंडिया के गेंदबाजों ने इंग्लैंड के डंडे उखाड़े तो उसके बाद में कप्तान रोहित शर्मा और यशस्वी जायसवाल की ताबड़तोड़ बल्लेबाजी देखी गई। तो बताएँगे आपको तीसरे दिन का पूरा हाईलाइट वीडियो और कैसे टीम इंडिया के कब्जे में आ चुका है चौथा टेस्ट मुकाबला। साथ ही टीम इंडिया इस बड़े मुकाबले को जीत कर सीरीज़ को अपने नाम करेगा। तो पूरा हाईलाइट बताएँगे, आप इस वीडियो को बिल्कुल मिस मत कीजिए, वीडियो देखते रहिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबा लीजिए।
जी।
दोस्तों, आज तीसरे दिन का खेल जैसे शुरुआत होता है तो ध्रुव जुरेल ने एक बार फिर टीम इंडिया की ओर से काफ़ी शानदार बल्लेबाजी की। इन्होंने पहले अपना अर्धशतक लगाया और टीम इंडिया के स्कोर ढाई के पार पहुँचाया। उसके बाद में कुलदीप यादव तो अट्ठाईस रन करके आउट हो चुके थे, लेकिन इनकी पारी काफ़ी शानदार रही और अंत तक खड़े रहे और इन्होंने नब्बे रन की काफ़ी शानदार पारी खेली, जिसमें आठ चौके और चार शानदार छक्के लगाए, जिसकी बदौलत टीम इंडिया की पहली पारी तीन सौ सात रन पर ऑल आउट हो गई।
और
इंग्लैंड को पहली पारी में 45 रन की बढ़त मिल चुकी थी। उसके बाद में इंग्लैंड की दूसरी पारी जैसे शुरुआत होती है तो टीम इंडिया की ओर से रविचंद्रन अश्विन ने इंग्लैंड के 19 के स्कोर पर ही दो सफलता दिला दी। उसके बाद में टीम इंडिया की ओर से काफ़ी शानदार गेंदबाजी करते हुए रविचंद्रन अश्विन ने पैंसठ के स्कोर पर जो रूट को एलबीडब्ल्यू कराकर पवेलियन पहुँचा दिया। उसके बाद में कुलदीप यादव ने बेन स्टोक्स को क्लीन बोल्ड कर दिया। टीम इंडिया के गेंदबाज पूरी तरह से इंग्लैंड पर हावी हो चुके थे, जहाँ इंग्लैंड अपने पाँच विकेट 120 रन पर ही गंवा चुका था। उसके बाद में बेयरस्टो आए और वो भी पवेलियन पहुँच गए। देखते देखते इंग्लैंड के 133 पर आठ विकेट हो चुके थे और इंग्लैंड की पूरी पारी 145 रन पर सिमट गई। टीम इंडिया की ओर से दूसरी पारी में कुलदीप यादव ने काफ़ी शानदार गेंदबाजी करते हुए चार विकेट चटकाए तो वे रविचंद्रन अश्विन ने पाँच विकेट चटका कर एक नया इतिहास बना दिया, जबकि एक और शानदार विकेट रविंद्र जडेजा ने चटकाया और इंग्लैंड की दूसरी पारी 145 पर ऑल आउट हो गई। जवाब में टीम इंडिया को इस बड़े मुकाबले में जीतने के लिए एक सौ बानवे रन का टारगेट मिल चुका है।
अब
जैसे टीम इंडिया की दूसरी पारी शुरुआत होती है तो एक बार फिर कप्तान रोहित शर्मा और यशस्वी जायसवाल मैदान पर उतरे। इस बार कप्तान रोहित शर्मा ने अग्रेसिव अंदाज में बल्लेबाजी की और एक के बाद एक काफ़ी शानदार चौके लगाए। आज के दिन का खेल समाप्त होने तक टीम इंडिया ने अपना स्कोर चालीस रन कर लिया है। जब कप्तान रोहित शर्मा चौबीस पर नाबाद है तो वहीं यशस्वी जायसवाल सोलह पर नाबाद है और टीम इंडिया को यह बड़ा मुकाबला जीतने के लिए मैच अब एक सौ बावन रन की ज़रूरत है। ऐसे में टीम इंडिया चौथे दिन इस बड़े मुकाबले को जीतकर एक नया इतिहास रच देगा, साथ ही सीरीज़ को अपने अपने नाम कर लेगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि क्रिकेट से जुड़ी सारी अपडेट आप लोगों को हमेशा देखने को मिलती रहे।